इस वीडियो में बताने वाला हूं कि कैसे support और resistance zones और levels को mark करते हैं पहले आपको one hour time frame लगा लेना है, जब लगा लेंगे one hour time frame आपको line chart कर देना है और mark करना है दो या तीन zones, इस zones ऐसे रहने चाहिए जहाँ आपे strong reversals यानि sharp reversals आए है जब sharp reversals आप ये mark कर लेते हैं, आपको daily time frame लगा के previous two या three days के high और lows जो भी important है उसको mark कर लेना है, जब आप ये कर लेते है, weekly time frame पर भी आपको same ही करना है, previous two weeks के highs और lows जब आप ये कर लेते हैं, आपके पास कमाल के support और resistance zones बन जाता है और आप इस पे trade कर पाएंगे